Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ऐसी नाश्ते की रेसिपी फ्रेंड्स जिसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलो देर ना करते हुए इस नाश्ते को बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मिक्सिंग बाउल लीजिए और आधी कप मैंने इस तरह से बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो तो मिक्सर जार में डाल के इस तरह से मोटे वाली सूजी को इस तरह से बारीक बना सकते हैं। तो एक से दो बार पीसने से ना बहुत ही आसानी से इस तरह से बारीक हो जाता है। तो आधी कप मैंने सूजी डाले हैं और आधी कप मैंने इसमें बेसन डाले हैं। इस नाश्ते को हम सूजी और बेसन से बना के तैयार करेंगे फ्रेंड्स, जो बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। इस तरह से घर में रखी बेसिक सामानों से हम बहुत ही यूनिक और बहुत ही अलग तरह के बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो इस तरह से मैंने दोनों की क्वान्टिटी सेम रखी है, आधी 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 कप। तो एक कप मैंने इस तरह से पानी डाले हैं। सेम कप में इस तरह से मैंने आधी कप पहले पानी डाले हैं। मैंने पूरा पानी को एक साथ नहीं डाला है, थोड़ा थोड़ा करके डालें। पहले मैंने आधी कप पानी को इस तरह से डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है और अच्छे से इस तरह से मिक्स करने के बाद ना जो आधी बचे ना उसको इस तरह से डाल दीजिए। टोटल मैंने इसमें एक कप पानी डाले हैं, आधी कप सूजी, आधी कप बेसन और एक कप पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमको ज़्यादा अभी पानी नहीं डालना है, सिर्फ एक कप इस तरह से पानी डाल के ना अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसको इस तरह से स्मूथ हमको इसका बैटर बना के तैयार करेंगे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बेसन में हल्का सा लम्स पड़ता है ना, तो इस तरह से हल्के हाथों से मिक्स करने से ना बहुत ही अच्छे से हमारा बैटर बनके तैयार हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने कूटी हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। और इस नाश्ते को हेल्दी बनाने के लिए एक गाजर को मैंने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया। आप चाहो तो इसमें ग्रेट करके एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से बारीक टुकड़ों में कट करके डाल दीजिए और एक शिमला मिर्च को भी इसी तरह से बारीक कट करके डाल देना है। इस तरह से हम बहुत ही हेल्दी तरीके से इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। और बारीक कटी एक टमाटर डाल देना है और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मुझे थोड़ा सा ठीक लगा तो मैंने 2 चम्मच पानी और डाले हैं। इस तरह से पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें सब्जियां डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने सिंपली सब्जियों से बना के तैयार करे हुए। आधी छोटी चम्मच नमक के नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें और आधी छोटी चम्मच इसमें मैंने खड़ा जीरा डाले हैं। जीरा से ना हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा से फ्लेवर आएगा, तो जीरा स्किप ना कीजिएगा। तो इस तरह से जीरा डालने के बाद ना चम्मच इसमें मैंने कस्तूरी मेथी डालें। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी ना हो तो इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। कस्तूरी मेथी से भी ना हमारे नाश्ते में अलग से फ्लेवर आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से इन सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इस नाश्ते को फ्लफ़ी सॉफ्ट बनाने के लिए मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच इनो सॉल्ट डाले हैं। अगर आपके पास इनो सॉल्ट ना हो तो खाने वाला सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक चम्मच पानी डालिए ताकि हमारा इनो अच्छे से एक्टिव हो जाए और हमारा नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हो। तो इस तरह से इनो डालने के बाद ना अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। बनने के बाद ना फ्रेंड्स ये बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होती है।
अगर अचानक से मेहमान घर में आ जाए तो इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। 3 से 4 मिनट तक इस तरह से अच्छे से मिलाने के बाद इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने इस तरह से एक कढ़ाई में 2 बड़े चम्मच तेल गरम किए हैं। तेल गरम होने के बाद ना बैटर को अच्छे से मिलाते हुए इस तरह से छोटा छोटा जैसे पकौड़े बनाते हैं ना, उसी तरह से हमको बना के तैयार कर लेना है। 2 से 3 मिनट के बाद ना इस तरह से पलटा देना है और बहुत ही फुला फुला सॉफ्ट स्पंजी बन के तैयार होते हैं हमारा नाश्ता। तो इस तरह से अलटते पलटते ना हमको दोनों तरफ को अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेना। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से इस नाश्ते को बहुत ईजिली बना के तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है, तो आप ज़रूर से ट्राई करना फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने इसको निकाल लिए हैं कलर चेंज होने के बाद। इसी तरह से हमको बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को बना के तैयार कर लेना है। बैटर को अच्छे से मिलाते हुए एक ही बार में मैंने इस तरह से 2 बना के तैयार कर लिए। आप चाहो तो इसमें 2-4 कितने भी बना सकते हैं, तेल की क्वांटिटी के हिसाब से। मैं इसमें मैंने तेल कम किए हैं। और इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए ना तेल भी बहुत कम लगता है फ्रेंड्स, आप देख भी सकते हैं। और कितना फुला फुला हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। और इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रहना चाहिए फ्रेंड्स। लो फ्लेम गैस में इस नाश्ते को नहीं पकाएंगे। अगर लो फ्लेम में पकाएंगे ना तो तेल बहुत एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इस तरह से लड़ते पलटते मैंने सभी नाश्ते को इसी तरह से फ्राई करके तैयार कर लिया। सभी फ्राई करने के बाद इसको प्लेट में निकालिए और तैयार है हमारा बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। बहुत ही स्पंजी, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार हुए। एक मैं तोड़ के भी दिखा दूँ कितना अंदर से जालीदार सॉफ्ट बन के तैयार, ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से ये सॉफ्ट बन के तैयार हुए। तो पकौड़े तो बहुत बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे। तो इस तरह से सूजी और बेसन से इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.